हेलो दोस्तों दोस्तों आज फोर्थ जून 2022 है और आज हम इस वीडियो में आपके लिए नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के टॉप करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस लाए हैं। जो क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं उनमें हम जानेंगे Sitara-i-Pakistan Award 2022 के बारे में, new director general of SSB के बारे में, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड के बारे में, World's most powerful supercomputer के बारे में और Jammu and Kashmir Reorganisation Act 2019 के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उम्मीद करूंगा कि आपको इस वीडियो से हेल्प ज़रूर मिलेगी। वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। पहला क्वेश्चन देखते हैं, who has been conferred with the Sitara-i-Pakistan Award for services to Pakistan. आपको बताना है पाकिस्तान की सर्विसेज के लिए इनमें से किसको Sitara-i-Pakistan Award से नवाजा गया। ऑप्शन है आपके पास Virat Kohli, Dwayne Bravo, Darren Sammy या फिर ब्रेन लारा। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, डैरेन सैमी को सितारा-ए पाकिस्तान से नवाजा गया पाकिस्तान की सर्विसेज के लिए। डैरेन सैमी जो कि वेस्ट इंडीज़ के फॉर्मर कैप्टन रहे हैं, उनको पाकिस्तान में क्रिकेट को वापस लाने के लिए इस अवार्ड से नवाजा गया है। दोस्तों सितारा-ए पाकिस्तान पाकिस्तान का थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है और इसको इस्टेब्लिश किया गया था 19 मार्च 1957 को और इसको मुख्तलिफ सर्विसेज के लिए दिया जाता है जिनमें interest of Pakistan, world peace, culture and significant public endeavour के लिए। पाकिस्तान का सबसे हाईएस्ट सिविलियन ऑनर का नाम है निशाना पाकिस्तान और इसको भी 19 मार्च 1957 को इस्टेब्लिश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who has been appointed as the new director general of Sashastra Seema Bal SSB। आपको बताना है सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी का नया डायरेक्टर जनरल इनमें से किसको अपॉइंट किया गया। ऑप्शन है आपके पास रंजीत सिंह राणा, अमनजोत सिंह, एस एल थियोसेन या फिर कुमार राजेश चंद्रा। इसका सही आंसर रहेगा part C, S L Thaosen. Sashastra Seema Bal को इस्टेब्लिश किया गया था 20 दिसंबर 1963 को। इसका पहला नाम था स्पेशल सर्विसेज ब्यूरो और इसको किया जाता है नेपाल भूटान बॉर्डर पर। इसको इस्टेब्लिश किया गया था Sino-Indian War जो कि हुआ था अक्टूबर से लेकर नवंबर 1962 के दरमियान इंडिया और चाइना के। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who will continue as United Nation Children's Fund UNICEF goodwill ambassador for a record of 20 years. आपको बताना है इनमें से कौन से यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड के गुडविल एम्बेसडर के तौर पर कंटिन्यू करेंगे और ये 20वें साल ये कंटिन्यू कर रहे हैं। ऑप्शन है आपके पास सोनू सूद, दीपिका पादुकोण, सचिन तेंदुलकर या फिर प्रियंका चोपड़ा। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी सचिन तेंदुलकर। दोस्तों यूनिसेफ जिसको पहले United Nations International Children's Emergency Fund कहा जाता था, अब इसको यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड कहा जाता है। इसको इस्टेब्लिश किया गया था 11 दिसंबर 1946 को। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। इसके हेड हैं कैथरीन एम रसल और इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है United Nations General Assembly. Next question है, which super computer has topped the 29th edition of the top 500 list of world's most powerful super computers. आपको बताना है world most powerful super computers में टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स में इनमें से कौन सा सुपर कंप्यूटर टॉप पे रहा और ये ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन निकाली गई थी टॉप 500 कंप्यूटर्स की जर्मनी में। ऑप्शन है आपके पास सुमित, ल्यूमी, फ्रंटियर या फिर परम। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी फ्रंटियर, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स का सुपर कंप्यूटर है, ये टॉप रैंक पे रहा। दोस्तों इस सुपर कंप्यूटर की स्पीड टू एक्साफ्लॉप्स के दरमियान है और इसने जापान के फुगाकू सुपर कंप्यूटर को पीछे छोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who was the founder of Jammu and Kashmir National Panthers Party who passed away recently. आपको बताना है हाल ही में जम्मू कश्मीर के नेशनल पैंथर्स पार्टी के फाउंडर का इंतकाल हो गया। आपको बताना है उनका नाम क्या था। ऑप्शन है आपके पास हरि प्रसाद चौरसिया, पंडित भजन सोपोरी, भीम सिंह या फिर नन ऑफ these. इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी भीम सिंह। दोस्तों जैसा आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर एक पहले स्टेट थी, लेकिन Jammu and Kashmir Reorganisation Act 2019 के बाद इसको यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट किया गया। जम्मू कश्मीर स्टेट की दो यूनियन टेरिटरियाँ बनाई गई, जिनमें एक है जिनमें एक है जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी और दूसरी है लद्दाख यूनियन टेरिटरी, और ये दोनों यूनियन टेरिटरियाँ J and K reorganisation act 2019 से बनी और Jammu and Kashmir reorganisation act effect में लाया गया thirty first October 2019। Jammu and Kashmir reorganisation bill को होम मिनिस्टर अमित शाह ने राज्यसभा में इंट्रोड्यूस किया था फिफ्थ अगस्त 2019 को और इसको इसी दिन पास भी किया गया। फिर सिक्स्थ अगस्त 2019 को इसको लोकसभा में आ, पास किया गया और इसको प्रेसिडेंट का कंसेंट मिला, एसेंट मिला नाइन्थ अगस्त 2019 को। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर आप डेली वीडियोस अपडेट्स नोटिफिकेशंस पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।